उगते हुए सूरज को अभी भी देख सकते हैं एक मिनट तक तो थोड़ा उपर आ गया है एक दो मिनट से सुरू करके पांच मिनट तक देखना अभी बहुत ज़्यादा तेज रश्मिया नहीं है आप देख सकते हैं इसी को त्राटक कहते हैं योग में नेत दो तिस्तथा भस्तिस त्राटकम नूलिकम तथा कपाल भातिस शैतानी शटकर्मानी प्रचक्षा बिना पलक जपके खुली आखों से ऐसी सूर्य को देखते रहें उमस्वस्ति पंथा मनुचरेम सूर्या चंद्रमसाविव पुनर्दधता घ्नता जानता संगमे महिश्ट देखो सभी इससे नेत्रजयोती बढ़ती है इससे डिप्रेशन दूर होता है दुनिया की जन देशों में सूर्य उदय ज्यादा देर तक नहीं होता देखो थोड़ी लालिमाल सालिये अलग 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 रंगों में इंद्रध होनों से साथ जो रंग हैं वो आपको सहस्थ दिखते हैं जिन देशों में में कहा रहा था सूर्य उदय पूरा नहीं होता है वहां फिर बड़े बड़े बल्ब लाइट से लगाने पढ़ते हैं नहीं तो लोग डिप्रेशन की सिकार हो जाते हैं अवसाद से बचा करके प्रसाद प्रसन्नता को प्रदान करता है सुब और जो सुब उनको कभी स्ट्रेस नहीं होगा उनको कभी डिप्रेशन नहीं होगा उनको डिमेंसिया नहीं होगा आजकल बहुत हो रहा है भें डिमेंसिया था जा हैं नाइब होने those ने लगता है सूरिय का त्रत करने से भूकर और प्यास परभी नियंत्रन आ और जो हम अन्न से उर्जा पाते हैं उसका ये विकल्प है सूर्य खाली यह प्रकाशी नहीं देता है इसमें अखंड उर्जा ऐसे आप प्रियास करना कि सप्ताह में दो तीन दिन से ले करके संभव हो सके तो पांस दिन और जो रोज सूर्य का त्राटक कर सकें तो पांच मिनट से प्रार्म करके आप आदा घंटे तक अधिक्तम करना इससे ज़्यादा मत करना इससे ज़्यादा मेरा अनुभव नहीं है इसलिए मैं आपको कह रहा हूं किसी को इससे ज़्यादा अनुभव हो तो देख लेना तो मुझे लगता है लगभग पांच मिनट का आपका समय हो गया अब थोड़ी देर आखे बंद रखना तो आपको अंदर सूर्य दिखेगा जो आप बाहर देख रहे थे आज यहां चक्र में जैसे सूर्य उदर होता है मैं ऐसे खुद अनुभव कर रहा हूं इतना तेज दिख रहा है अंदर अंदर और उस लाली मा में चारो तरफ लाली मा विखरी हुए है और बीच में सूर्य दिख रहा है आखे बंद करने के बाद भाई यह त्राटक के बाद यह आंतरिक त्राटक हो गया नेती धो तीस तथा बस्तिस त्राटकम नोली कम तथा खपाल भातिस सैतानि शक कर्मानि कि यह नेत्र जियोती के लिए आत्म जियोती को जागरित करने के लिए अजस्र उर्जा पाने के लिए अवसाद के पार प्रभुका प्रसाद पाने के लिए आपको सूर्य उपासना बताई दोनों हाथों का आपस में रगड़ें अब हाथों की गरम गरम अथेलियों की उर्जा का उश्मा का आखों पर अंजन करते हैं अब आखें खोल दीज़ें